नमाजकार दोस्तों, 8 ओगस्ट सल 1942, मुंबई के गुवालिका टैंक मैदान में All India Congress Committee के लीडर्स इखटे होते हैं ये एक संघर्ष का एलान करने वाले हैं, एक आखरी संघर्ष सत्ता में बैठी ब्रिटिश इंपीरिलिस सरकार के खिलाव हजारों की भीड के सामने महत्मा गांधी एक एतिहासिक भाशन देते हैं आप में से हर एक व्यक्ति अपने आपको अब आजाद समझे हम अपसे अब इस इंपीरिलिसम के जूते के नीचे दबकर नहीं रह सकते हैं हमें चाहिए पूरी तरीके से आजादी मैं आप लोगों को एक मंत्र देता हूँ इसे अपने दिल में बसालो और इसे अपनी हर सांस में याद रखना ये मंत्र है डू और डाय करो या मरो अब या तो हम इंडिया को आजाद देखेंगे या फिर इस कोशिश में मारे जाएंगे लेकिन इस गुलामी में अब हम और नहीं जियेंगे कुछ इस तरीके से शुरुआत होती है दोस्तों कुट इंडिया मूवमेंट की भारत छोड़ो आंदोलन ब्रिटिश सरकार जानती थी इसके बारे में और कुछ महीने पहले से ही ब्रिटिश राज की होम डिपार्टमेंट काम कर रही थी एक थ्री स्टेज प्लान पर इस मूवमेंट को खतम करने के लिए स्टेज वन प्रॉपगांड़ का इस्तिमाल किया जाए पूरे मीडिया पर इस तरीके से कंट्रोल बनाया जाए कि कोई भी अकबार इसकी ख़बर ही न चाप पाए स्टेज टू कॉंग्रेस ओर्गनाइजेशन के दफतरों पर रेड मार कर उनके फंड्स सीज कर लेना सारे लीडर्स को अरेस्ट कर लेना स्टेज 3 मास मुवमेंट को सप्रेस करने के लिए एमरजेंसी पावर्स का इस्तिमाल करना कॉंग्रेस के लीडर्स को एंटी नैशनल गोशित कर देना और इस तरीके से मुवमेंट को शुरू होने से पहले ही खतम कर देने। अगले कई सालों तक ये लीडर्स जेल से बाहर नहीं आने थे। फिर सवाल ये कि इस movement को कैसे आगे बढ़ाया जाए। आज के वीडियो में आप इंस्पिरेशन की एक जबरदस दास्ता सुनेंगे। इतनी सकती और मुश्किलों के बीच आखिर कैसे इनकलाब का नारा देश के कोने कोने तक पहुँचता है। और कौन वो देश में रहने वाले गदार थे जो ब्रिटिश की साइड लेते हैं इस movement के दोरा आएए समझते हैं कुट इंडिया मुवमेंट को गहराई से आज के इस वीडियो में। इस movement के शुरू होने से exactly दो साल पहले की बात है। 8 August 1940 ब्रिटिश राच ने वाइस रॉयल इनलित गो के द्वारा एक ओफर पेश किया था इंडियन फ्रीडम फाइटर्स को। इसे नाम दिया जाता है ओगस्थ ओफर। इसमें इन्होंने कहा कि हम इंडियन की रेप्रेजेशन बढ़ाएंगे ब्रिटिश इंडिया सरकार में। असल में बात क्या थी कि ये वो समय था जब वर्ल्ड वार टू बड़े जोर शोर से चल रही थी यूरोप में। इसलिए उन्होंने सोचा इंडियन को मनाने के लिए हम एक ओफर देते हैं। इस समय तक कॉंग्रेस ने ठान ली थी कि वो छोटे मोटे ओफर्स एक्सेप्ट नहीं करेंगे। वो पूरी तरीके से आजादी चाहते हैं। उन्होंने कहा कि अगर ब्रिटिश सरकार चाहती है इंडिया कॉपरेट करें उनके साथ इस वार में तो इंडिया को पूरी तरीके से आजादी देनी होगा। तो ये ऑगस्ट ओफर फेल रहता है। इसके बाद मार्च 1942 में ब्रिटेन के दुआरा एक और डेलिगेशन भेजी जाती है। इसे नाम दिया जाता है क्रिप्स नहीं होता है, बलकि डोमिनियन स्टेटिस का होता है। क्रिप्स के ओफर में इंडिया एक और जायेगा ब्रिटिश कॉमन वेल्थ के अंडर। ये थोड़ा बेटर ओफर था पिछले वाले से लेकिन कॉंग्रेस ने इसे भी आउट राइटली रिजेक्ट कर दिया। उन्ह वार्धा मीटिंग के 9 दिन बाद, 23 जुलाइ, Secretary of State for the Colonies, Viscount Cranbourne को एक चिट्थी लिखते हैं। ये बताते हैं कि जो resolution इस वार्धा मीटिंग में लिया गया है, वो 7th August को All India Congress Committee की मीटिंग में अप्रूफ किया जाएगा। और इसके बाद एक मास मूव्मेंट शुरू होग जो British Empire की सियासत के लिए एक direct challenge होगा। हमें कड़ी से कड़ी measures लिनी चाहिए यहाँ परूफ इस चिट्थी में लिखा होता है, if necessary we have to contemplate therefore the probable arrest of Gandhi and the members of Working Committee। ये भी mention किया जाता है कि कुछ Congress की leaders को Africa deport कर दिया जाये ताकि ये movement शुरू ही ना हो पाए। इसके अगले दिन British Raj की Home Department एमरी के साथ एक three stage plan शेर करती है इस movement को खतम करने के लिए वही plan जो वीडियो के शुरू में मैंने आपको बताया था। यही कारण कि जब All India Committee के दुवारा quit India resolution पास की जाती है British इसके बारे में अलड़ी जानते थे। महात्मा गांधी की एतिहासिक स्पीच के बाद 9th August को स कि दिखते हुए कहा था कि हमें इन महात्मा को एक ऐसी जगें बेजना चाहिए जहाँ नाम में jail ना हो। अगर हमने ये दिखा दिया कि हम Gandhi जी को jail में डाल रहे है तो हो सकता हैं है लोगों में गुसा आजया इसलिए हम ये दिखाएंगे कि हम तो उन्हें palace में कैद कर के र बड़ी और्गनाइजेशन्स मुस्लिम लीक और हिंदू महासबा इन पर कोई पावंदी नहीं लगाई जाती क्योंकि ये दोनों और्गनाइजेशन्स कुट इंडिया मुव्मेंट को सपोर्ट नहीं कर रही थी इसकी बात मैं वीडियो में डीटेल में आगे करता हूँ लेकिन इससे पहले मीडिया का हाल देखते हैं गांधी जी की जो एतिहासिक स्पीच थी उसका एक भी शब्द अलावड नहीं था मीडिया को प्रिंट करना अखबारों में तो ना ही किसी अखबार में महात्मा गांधी की स्पीच छपी ना ही कहीं ये छापा गया कि ब्रिटिश सरकार ने कुछ एक्शन लिया है आखिर गांधी जी के मैसेज को लोगों तक कैसे पहुँचाये जाए यहाँ पर हमारी कहानी में एंट्री होती है दोस्तों 22 साल की एक्टिविस्ट उशा महता की अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर ये एक ट्रांस्मिंटर धून कर लाती है और एक अंडरग्राउंड रेडियो स्टेशन शुरू करती है इस रेडियो के संदेशों को देश के कोने कोने तक पहुँचाया गया और ब्रिटिश राज के प्रोपगांडा को टकर देने लगे ऐसे अंडरग्राउंड मीडिया चैनल्स अपनी लोकेशन हिडन रखने के लिए उशा महता संदेशों में कहती थी कि दिस इस कॉंग्रेस रेडियो फ्रम सम्वेर इन इंडिया लेकिन आक्चुली में वो बॉंबे से ही ओपरेट कर रही थी ब्रिटिश सरकार को इस रेडियो का सोर्स धुणने में करीब तीन महीने का समय लगा लेकिन तब तक बहुत से लोग अलरडी जागरूख हो चुके थे धीरे धीरे ऑल इन्डिया रेडियो को एंटी इंडिया रेडियो बुलाए जाने लगा जब कॉंग्रेस रेडियो को जाम करने की कोशिश करी जाने लगी फाइनली जाकर 12 नवेंबर साल 1942 में ब्रिटिश सरकार उशा महता को अरेस्ट कर लेती है उनकी सारी equipment सीज कर ली जाती है और 6 महीने तक जबरदस तरीके से interrogate करने के बावजूद ब्रिटिश के सामने वो अपना मुह नहीं खोलती आगे चलकर साल 1969 में जब उनका interview लिया गया तो उन्होंने ये कहा था जब मेडिया का पूरी तरीके से मूँ बंद कर दिया जाए तो एक transmitter जरूर मदद करता है देश के कोने कोने तक इनकलाब का संदेश पहुँचाने में जिस वक्त ये movement शुरू हुई उस वक्त नेता जी सुभाज चंद्रबोस जर्मनी के बरलिन शहर में रह रहे थे और वो अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहे थे लोगों को जागरूप करने की अपने आजाद हिंद रेडियो के जरिये जैसे ही Quit India Movement शुरू होने की खबर नेता जी तक पहुँची उन्होंने अपने दोस्त ACN नंबियार को कहा कि अब समय आ गया है गांधी जी को सपोर्ट करने का हाला कि नेता जी और गांधी जी के तरीकों में काफी अंतर रहा था लेकिन अब नेता जी पूरी तरीके से Quit India Movement के फेवर में थे उन्होंने इस Movement को India's Non-Violent Gorilla Warfare कहा जहां एक तरफ हमारे कुछ Freedom Fighters लोगों को जागरुक करने का संगर्श कर रहे थे वहीं दूसरी तरफ कुछ नए चेहरे उभर कर आए जो तयार थे Ground पर प्रोटेस्ट करने के लिए महत्मा गांधी के कुछ चंद शब्दों ने इस हद तक लोगों को इंस्पायर किया कि आप सोच भी नहीं सकते मतंगिरी हजरा बेंगॉल प्रेजिडेंसी में रहने वाली एक 72 साल की औरत थी इन्हें बेंगॉली में गांधी बुरी कहा जाता है जिसका मतलब है बूढी गांधी 39 सेप्टेंबर 1942 अपने डिस्ट्रीक्ट में ये 6000 लोगों की रैली लीड कर रही थी इनका प्लैन था सब लोगों के साथ मिलकर वहां के तामलुक पुलिस स्टेशन पर तिरंगा लहरा जाए और उस पुलिस स्टेशन को कबजे में कर लिया जाए जितनी उनकी उमर थी उससे ज्यादा उनमें साहस था पुलिस की धमकियों के बावजूद भी वो रुकी नहीं थी इस रैली को वो सामने से लीड कर रही थी वंदे मातरम के नारे लगाते हुए कि तभी आगे से उन पर तीन गोलिया चला दी जाती है गोलिया लगते हुए भी उनके मुँसे वंदे मातरम निकले जा रहा था और वो नीचे गिर जाती है अपने हाथ में तिरंगा लिये अजादी के 30 साल बाद 1977 में हजरा वो पहली महिला करांतिकारी बनी जिनका स्टैच्चू कॉलकता मैदान में खड़ा करा गया हजरा जैसे ही हजारों लोगों पर ब्रिटिश ने इस मुव्मेंट को दबाने की कुशिश में हजारों लोगों पर उपन फायर किया राम मनोहर लोहिया ने उस वक्त के वाइसरोय लिनलित गौव को एक चिठ्थी लिखी थी जिसमें उन्होंने बताया पचास हजास ज़्यादा करांती कारियों को मारा गया इस कुट इंडिया मुव्मेंट के दोरान इसके इलावा एक लाख से भी ज्यादा अरेस्ट देखने को मिले लोगों के यहां कई नाम है जो आपने शायद कभी सुने भी नहीं होंगे जैसे कि सुचेता कृपलानी जो आगे जाकर उत्तर प्रदेश की चौथी चीफ मिनिस्टर बनती है इन्होंने अपनी खुद की अंडरग्राउंड मुव्मेंट चलाई कुछ लीडर्स अरेस्ट के लिए तयार थे और उन्होंने अपने पहले से alternate plan बना रखे थे जैसे कि 9th August को जब अरेस्ट किया गया यूसफ मेहर अली का गुवालिया टैंक मैदान में इन्हें आगे चलकर Grand Old Lady of Independence मुव्मेंट कहा गया ये दिल्ली की पहली मेर भी बनी और 1997 में इन्हें भारत रत्न से भी नवाजा गया मुव्मेंट के दोरान अरुना आसफ अली अरेस्ट से बची रही underground होकर वहीं दूसरी दरफ कुछ ऐसे लीडर्स थे जिनने जेल में डाला गया लेकिन वो जेल से भाग निकले और अपना काम कंटिन्यू रखा जैसे की जैप्रकाश नरायन जिनने हजारी वाग सेंटरल जेल में डाला गया और अपने साथियों के साथ मिल कर इन्होंने प्लैन बनाया जेल से भागने का दिवाली की रात 8 नवेंबर 1942 जब ज्यातातर गार्ड्स ड्यूटी पर नहीं थे तो इन्होंने एक बड़ा एतिहासिक जेल ब्रेक किया साथ कैदियों के साथ ये जेल से भाग निकले नेपाल की और जहां जाकर इन्होंने आजाद दास्ता की शुरुवात करी कई और ऐसी कहानिया है पूरे देश भर से जहां पर कुट इंडिया मुव्मेंट के दोरान सिर्फ लीडर्स ही नहीं बलकि आम लोग भी शिद्दत से भाग ले रहे थे स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों का चंदा एकटा करने से लेकर गाओं में बसने वाले लोगों का रेलवे ट्रैक्स ब्लॉक कर देना सब कुछ देखने को मिला ब्रिटिश सरकार के पुलीस स्टेशन, कोर्ट्स, पोस्ट ऑफिसिस और बाकी और जो सरकारी अथोरिटी के सिंबल्स थे उन पर हमला किया गया कॉलुजिस में बच्चे स्ट्राइक पर चले गए, मार्चेज निकाली गई बॉमबे, जमशेतपूर, एहमदाबाद में हफतों तक फैक्ट्री वर्कर्स काम पर नहीं आये ये भी एक चीज नोट करने वाली है, हर किसी को रैलिया निकालने की जरुत नहीं मूवमेंट में पार्टिस्पेट करने के लिए अपना काम बंद कर देना, और्गनाईज स्ट्राइक्स करना भी एक तरीका है मूवमेंट में पार्टिस्पेट करने का कुछ जगाओं पर वाइलेंस भी देखने को मिला, ब्रिजिस उड़ाए गए, टेलिग्राफ वायर्स काटी गई, रेलवे लाइन्स को ब्लॉक किया गया यूपी बिहार में उस वक्त थाना जला आओ, स्टेशन फूक दो जैसे नारे लगे 31 ऑगस्ट को वाइसरोय लिनलित गव एक चिट्थी में विन्स्टन चर्चिल को लिख कर कहते हैं मैं जिस रेवलुशन से यहाँ पर डील कर रहा हूँ, वो इतनी बड़ी है कि आखरी बार हमने इतनी बड़ी रेवलुशन 1857 में देखी थी ब्रिटिश सरकार की सारी स्टाटेजी यहाँ पर फेल थी, सभी टॉप लीडर्स को अरेस्ट करने के बावजूद भी यह movement बड़ी तेजी से आगे बढ़ रही थी, क्योंकि आम जनता इसमें participate कर रही थी कितनों पर गोलियां चलाओगे, कितनों को जेल में डालोगे और अब तो वाइलेंस भी देखने को मिल रहा था यहाँ पर यह चीज भी जाननी बड़ी इंटरेस्टिंग है कि महात्मा गांधी की क्या सोच थी इस वाइलेंस को लेकर क्योंकि हम सब जानते हैं 1922 में जब non-cooperation movement में वाइलेंस देखने को मिला तो उन्होंने इस movement को रोक दिया 1934 में फिर से civil disobedience movement के दोरान जब वाइलेंस होना शुरू हुआ तो फिर से गांधी जी ने उस movement को रोक दिया लेकिन अब quit India movement के दोरान जब फिर से वाइलेंस की घटनाएं देखने को मिल रही थी गांधी जी अब तक ठक चुके थे 7th June 1942 को उन्होंने अपनी weekly magazine हरी जन में लिखा था I waited and waited मैं इंतिजार करता रहा कि देश के लोगों में non-violent strength आएगी इन foreign लोगों को बाहर फेकने की अब मुझे लगता है कि मैं और इंतिजार नहीं कर सकता इन सभी precautions के बाद अगर अभी भी कुछ जगाओं पर violence देखने को मिलता है तो it cannot be helped गांधी जी का अप्रोच इस बरी pragmatic था इस complex situation को देखकर उन्होंने इस violence का सारा blame ब्रिटिश हुकूमत पर डाला इस पूरे संगर्ष में कई ऐसे भी लोग थे जिन्होंने इस movement में participate नहीं किया जो की बात समझ में आती है कि हर किसी में इतना साहस नहीं होता कि सत्ता में बैठे लोगों के खिलाफ आवाज उठाए लेकिन कुछ ऐसे लोग थे जो ब्रिटिश की इतनी bootlicking कर रहे थे कि वो quit India movement को खतम करने में ब्रिटिश का साथ दे रहे थे दो बड़ी organizations थी उस वक्त Muslim League और Hindu महासभा Muslim League ने 1940 में एक resolution पास किया था जिसे Lahore resolution का नाम दिया जाता है जिसके चलते इन्होंने demand उठाई कि Muslims के लिए एक separate देश बनाया जाए इसे पाकिस्तान resolution भी कहा जाता है उस वक्त Muslim League के एक नेता थे Fazlul Haq जो Bengal province के first prime minister भी थे ये जो सरकार थी इनकी Bengal में ये बनी थी Hindu महासभा के साथ alliance में और इस Muslim League की सरकार में finance minister की position पर बैठे थे Dr. Syama Prasad Mukherji 26 July 1942 की बात है Quit India Movement के शुरू होने से करीब दो हफते पहले Syama Prasad Mukherji ने एक चिथी लिखी British सरकार को Anybody who during the war plans to stir up mass feeling resulting in internal disturbances or insecurity must be resisted by the government आगे ये लिखते है कि सवाल ये कि कैसे combat किया जाए Quit India Movement को Bengal में ये administration इस तरीके से करी जानी चाहिए कि Congress के सारे efforts fail रहे और ये movement Bengal के province में शुरू ना हो पाए ये literally ideas discuss कर रहे थे British की सरकार के साथ ही कैसे इस movement को दबाया जा सके कानपूर में हिंदू महासभा के 24th session के दुरान इनके party leader विनायक दामोदर सावरकर एक और strategy बताते हैं हिंदू महासभा responsive cooperation की strategy follow करती है हम ना सिर्फ unconditional cooperation देते हैं British सरकार को बलकि हम active और armed resistance के लिए भी तयार है intelligence agencies इनके stance को कुछ इस तरीके से describe करती हैं संग ने अपने आपको बड़े ध्यान पूर्वक तरीके से खुद को कानून के दाएरे में रखा है रोगस 1942 में जो disturbances हुई उसमें party speed नहीं किया जहाँ एक तरफ नेता जी सुभाज चंदर बोस ने आजाद हिंद फौज को बनाया quit India movement के कुछ महीनो बाद वहीं दूसरी तरफ सावरकर colonial सरकार में लाखों इंडियन्स को recruit करने में मदद कर रहा था British Armed Forces में यह वहीं इंडियन्स यो British Army में दाखिल होगर सुभाज चंदर बोस की आजाद हिंद फौज के खिलाफ लड़ते हैं उस वक्त एक बंदा था नराया नापते नाम से जो कि British फौज में शामिल होता है और बाद में चलकर British Royal Indian Air Force के लिए recruiter भी बनता है इसे आगे चलकर दोशी पाया गया कि महात्मा गांधी जी के assassination में इसका हाथ रहा था साथ ही में ही नत्थुराम गोट से का भाई गोपाल गोट से भी British की तरफ से ये जंग लड़ रहा था सावरकर ने Quit India Movement के बारे में कुछ और चीज़े कही थी कि इस तरीखे का गुंडाइजम ये कोई सिंपथी नहीं डिजर्फ करता ये एक बहुत बड़ा इंसल्ट था उन Freedom Fighters को जो एक्चुली मैं उस वक्त संघर्ष कर रहे थे British के खिलाफ और इसलिए ये सुनकर नेता जी सुभाश चंदर बोस भी चुप नहीं रहे 14th August 1942 को Berlin में रेडियो के जरीए वो एक संदेश भेजते हैं मसावरकर, जिन्ना और बाकी सारे उन लोगों से request करता हूँ जो लोग British के सामने compromise कर रहे हैं कि कल एक दिन आएगा जब कोई British Empire नहीं बचेगा हिंदू मासवा के खुद के एक senior leader NC Chatterjee लिखते हैं ये बड़ा amusing है देखना कि कैसे Mr. Jinnah चाहते हैं कि कोई भी मुसल्मान Congress की इस movement का हिस्सा ना बने और दूसरी तरफ Mr. Savarkar हिंदूों के लिए भी यही चाहते हैं इस सब opposition के बावजूद भी दोस्तो quit India movement एक successful movement रही इंडिया की आजादी की बात दुनिया भर में चलने लगी उस वक्त की American President Roosevelt भी pressure बनाते हैं UK की सरकार पर की इंडिया की कुछ demands फुल्फिल करी जाएं ब्रिटेन के अंदर भी ब्रिटिश लोगों के द्वारा मांग उठने लगी थी कि अब इंडिया को आजादी दे दी जाए June 1945 ब्रिटिश लेबर पार्टी अपना नया manifesto release करती है Let us face the future ब्रिटिश की जनता से promise करते हैं कि अगर हम power में आए तो हम इंडिया जैसी colonies को पूरी तरीके से आजादी दे देंगे अगले महीने 1945 में ब्रिटेन में लेबर पार्टी पावर में आ जाती है और इसके दो साल बाद जो संघर्ष हमारे इंडियन फ्रीडम फाइटर्स ने सालों पहले शुरू किया था वो काम्याब होता है इंडिया को पूरी तरीके से आजादी मिल जाती है हाला कि 1945 में चीज़ काफी क्लियर हो चुकी थी कि इंडिया को आजादी जाती है पहला आई ने सोल्जर्स का कोर्ट मार्शिल जिन्हें आई ने ट्राइल्स भी कहा जाता है और दूसरा रॉयल इंडियन नेवी म्यूटिनी इनके बारे में कभी और डीटेल में बात करते हैं किसी और वीडियो में अभी के लिए वीडियो पसंद आया तो अब इस वीडियो को जाकर आप देख सकते हैं जहां मैंने डीटेल में एक्स्प्लेन किया है कि इंडिया का पार्टिशन आखिर क्यूँ है कौन से ऐसे लोग थे कौन से ऐसी घटनाई थी जिसकी वज़े से पार्टिशन कराना पड़ा यहां क्लिक करके देख सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद